हेलो एव्रीवान चलिए आज फिर से हम अपनी हिंदी की कख्षा की शुरुवात करते हैं कल हमने क्या सीखा था कल हमने वर्नमाना में व्यल्जन को लिखना पढ़ना दोनों सीखा आज अभूश का थोड़ा सा रीक्याप कर लेते हैं मैं कुछ वोड़ कर वर्न लेख रही हूं तो आप अधनिफाई करके बताएए कि यह कौन सा वर्न है So, ये कौन सा वरन है? Yes, you're right. क. ये कौन सा वरन है? फ. ये कौन सा वरन है? ल. Good. ये कौन सा वरन है? र ये कौन सा वरण है ख चलिए आज का टॉपिक देखते हैं आज का टॉपिक है दो अक्षर वाले श इसके लिए सबसे पहले मुझे ये बताईए कि मैं क्या डॉप करी एपल और ये क्या है मिंगो और ये क्या है अगर ये सारे चीज़े हमारे पास पड़ी है तो हम इसको क्या बोल रहेंगे कौन से क्या नाम है इनका फ्रूट्स येस तो फ्रूट को इंग्लिश में तो फ्रूट कहते हैं लेकिन हिंदी में फल कहते हैं क्या कहते हैं फल फल बनता है दो अक्षरों से फल से और ल से पहला अक्षर है फल दूसरा अक्षर है ल फल और ल इन दोनों को मिलाकर बनता है फल क्या बनता है फल दो अक्षर मींस टू अक्षर दो का मतलब तू अक्षर मींस लटर तो दो अक्षरों के साथ जो हमारा वर्ट फॉर्म होगा आज हम वो सिखेंगे चीके चलिए लिखत तो हम सबसे पहले इस कॉर्णर में देट लिखेगे मिडल में हम क्लास टास्क लिखेंगे हैडिंग इतने हैं दो अक्षर वाले शब दो दो मेंस तू अक्षर अक्षर लेटर वाले शब्र शब्र होते हैं वर्ड्स दो अक्षरों को जोड़कर हम एक नया शब्र बनाएंगे इसके लिए सबसे पहले हम लिखेंगे चर प्लस लग चर प्लस लग इस इक्वल तू चल पहला साउंड आ रहा है चर का बात में साउंड आ रहा है ल का तो इन साउंड को हम जोड़ देंगे चल लग चल चल मीज चलता जैसे हम चलते हैं न तो चलना मीज वह करना वह करना तो वह चलना तो नेक्स्ट वर्ण है चर प्लस ख चक चक मीज चकना किसी का टेस देना चक्ता तो हम चक्करी चीज को बताते हैं कि वह मीखा है या नकीन है नेक्स्ट है घर घर गर तो गर होता है हमारा हाँ जसके हम अभी ममी पापा के साथ रहते हैं घर पे रहते हैं ठीक है? न प्लस ल नल नल होती है आपकी टै ठीक है? नल होता है आपका टै तो चलिए ये आज के थे हमारे दो अक्षर वाले श चल चल चक चक घर घर नल नल धन्यवाद